हेलो अब्रिवन वेल्कम टू देवरसोई आज हम बनाने चाहरें बहुत ही जादा डिलिश्यस सैंडविच जो कि बहुत ही जादा सिंपल और टीस्टी होंगे बच्चों के टिफिन में या फिर आप सुभा के नाश्टे में जब चाहें तब इन्हें बना के ट्राइ कर सकते हैं यह बहुत ही सिंपल और टीस्टी होता है तो चलिए वीडियो शुरू करता है तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है मैश्ट पटेटोस, प्याज और टमाटर अब मैं हमारी बारिक कटी होई प्याज को हमारी पटेटोस में आड़ कर दूँगे अब मैं इसमें आड़ कर दे हूँ टमाटर अब मैं धनिया इसमें आड़ कर दी हूँ अब मैं इसमें आड़ करूँगे बारिक कटी होई हरी मेच अब मैं इसमें आड़ करूँगी वन टेबल स्पून मसाला स्वादनु साल नमक वन टेबल स्पून चाट मसाला और थोड़ी सी हल्दी पाउडर अब ये देखें मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी अब ये देखें कितने बड़िया तरीके से मिक्स हो चुका है और हमारा इतना पर्फेक्ट मिक्स्चर बनके तयार है अब देखें मैंने यहां ले ली हैं कुछ ब्रेट्स अब मैं इन ब्रेट्स पे हमारा बनाया हुआ मिक्स्चर लग दूँगी यहां मैं इस पे अच्छे तरीके से हमारा मिक्स्चर फिला रही हूँ अब इसी तरीके से मैं दूसरी वाली ब्रेड पे भी हमारा मिक्स्चर फिला लूँगी अब मैं इस पे रख रहे हूँ एक चीज का स्लाइस अब मैं हमारी दूसरी वाली ब्रेड को इसके ऊपर रखे ऐसे कवर कर दूँगी अब यहाँ पर मैंने दूसरी ब्रेड ले ली है उस पर मैं रख रही हूं हमारा मिक्सचर मैं मिक्सचर को अच्छी तरीके से फिला लूँगी अब हम हमारी ब्लेड पे रखेंगे एक चीज का स्लाइस अब हम इसको भी कवर कर देंगे अब चलिए हम अपने सैंडविच को सेक लेते हैं अब देखे मैंने एक तमा गैस पे चड़ा दिया है मैंने इसमें डाल दिया है बटर अब हमारा सैंडविच मैं इसके उपर लग दूँगी अब मैं इसे नीचे के साइड से दो मिनिट तक पकने दूँगी ताकि हमारा सैंडविच बढ़िया तरीके से पक जाए अब चलिए नीचे के साइड से पक चुका है तो हम इसे पलट लेते हैं अब देखिए मैं इसे या पर पलट रही हूँ और देखिए नीचे के साइट से कितना बढ़िया बन चुका है इसमें कितना परफेक्ट कलर आया है अब इसी तरीकी से मैं इसे नीचे के साइट से भी पकने दूंगी अब देखिए दोनों साइड से बहुत असे से बख चुका है तो चलिए अब हम इसे सर्व कर ले अब मैंने फिर से पैन में बटर डाल दिया है अब हमारा तर्यार करा हुआ दूसर सैंविच में मैं इसे रख दूँगी और इसे दो मिदिन तक नीचे के साइड से पकने दूँगी अब यह नीचे के साइड से पक चुका है तो मैं इसे अब यहाँ पे पलट लूँगी अब ये देखिए मैंने इसे याँ पलट लिया य देखने में ही कितने जाधा टेस्टी लग रहा है आप देख सकते हैं इंस सैंड़ीश की फिलिंग भी कितने जाधा अच्छी लग रही है मैंने इसे अलाल चिटनी केसाद सर्व करा है बच्चों के टिफिन में या फिर नाश्टे में आप इसे चप चाहे तब बना के ट्राइ करें ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये देखें यहाँ पर मैं यहाँ पर आपको कट करके दिखा रही हूँ और देखें इसमें से चीज कितनी अच्छी लग रही है और हमारे चीज वाले सैंडविच एकदम परफेक्टली बन के तैयार है ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं तो आप इसे उनके लिए जरूर बना के ट्राइ करिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब भी जरूर करें थैंक्स पर वच्छिंग दे वीडियो